उज्जैन के प्राचीन राज्य में जहां हर और समरिध्य और शांति का राज्य था एक राजा का शासन था जो अपनी बहादुरी, बुद्धिमत्ता और उदारता के लिए प्रसिद्ध था वह राजा थे विक्रमादित्य उनके दरबार में विद्वान, योध्धा और साध प्रकत, धैर्य और न्याई की परीक्षा लेती हैं, यही घटनाएं विक्रमादित्य के जीवन को एक दंत कथा में बदलने वाली थी, एक दिन दरबार के द्वार पर अचानक एक अंजान व्यक्ति प्रकट हुआ, वह लंबा और छायादार व्यक्तित्व था, जिसने गहर लबादे से अपने चेहरे का अधिकांच हिस्सा ढख रखा था, जैसे ही वह दरबार में दाखिल हुआ, दरबारियों में एक हलचल सी मच गई, दरबार में हर कोई उसके अनोखे काट के घोड़े को देखता रह गया, जो एक साधारन खिलोने जैसा नहीं था, वह सीधे र उसकी लकडी की सतह पर रहस सिमयी नकाशी थी, और उसकी पॉलिश से एक हलकी सी रोशनी झलक रही थी, विक्रमादित्य ने तुरंत अपने मंत्री को आदेश दिया कि उसे एक लाक स्वन मुद्राएं दी जाएं, सिक्के स्वीकार करते समय, वह अजनभी चेतावनी देते का निश्चय किया, उन्होंने हलके से उसे कोड़ा मारा और घोड़ा एकदम हवा में उठ गया, महल के बाहर निकलते हुए तेजी से क्षितिच की और बढ़ चला, घोड़ा विशाल समुद्रों के उपर उड़ता रहा, विक्रमादित्य की पकड़ कस्ती जा रही थी, उन जंगल में जानवलों की अजीब अजीब आवाजें गूंज रही थी, जंगल में गहरे जाने पर दिन हफ्तों में बदल गए, विक्रमादित्य फलों और जहरने के पानी से जीवन निर्वाह करते हुए आगे बढ़ते रहे, एक दिन उन्हें एक खुला स्थान मिला, जहा एक अजीब सी गुफा थी, गुफा के बाहर एक विशाल बर्गत का पेड़ था, जिसकी शाखाएं दो कुओं के उपर फैली हुई थी, पेड़ की एक उची शाखा पर एक बंदरिया बैठी थी, जो लगातार चिला रही थी, विक्रमादित्य ने इस अजीब द्रिश्य क को देखते हुए एक पेड़ के पीछे चुपकर सारा हाल जानने का निश्चे किया, दोपहर का समय था, तभी एक रहस जमय सननाटा च्छा गया और गुफा से एक तांत्रिक बाहर निकला, वह कुएं से पानी निकालकर बंदरिया पर छड़कता है, और आश्चर्य जनक र पढ़कर नंदिनी नाम की उस युवती को आजात करने का निश्चे किया, कुएं के पास जाकर उन्होंने उसी पानी को इकठा किया, और बंदरिया पर छड़का, जो तुरंथ ही एक सुन्दर युवती में बदल गई, युवती का चेहरा डर और आशा से भरा था, वह पीड़ा को समझा और उसे बचाने का निश्चे किया, लेकिन जैसे ही वे वहां से निकलने को हुए तांतरिक गुफा से बाहर आ गया, और नंदिनी को मुक्त देख, क्रोधित हो उठा, उसने हाथ की एक लहर से राक्षसों की सेना बुला ली, जो विक्रमादित्य को मारन के लिए आतुर थे, विक्रमादित्य ने अपनी तलवार निकाली और उन राक्षसों के साथ एक भयानक युद्ध शुरू कर दिया, उनकी तलवार से ज्वाला सी फूट रही थी और उनकी बहादुरी ने सारे राक्षसों को धराशाई कर दिया, जैसे ही तांतरिक का ठहा का जंगल में गुंजा, विक्रमादित्य ने बेताल को बुलाया, इस दुष्ट का काम मैं तमाम करूंगा, बेताल ने तांतरिक को हराते हुए कहा, विक्रमादित्य ने उसे पाताल लोग जाने का आदेश दे कर नंदिनी को आजजादी दी